भारत अब बड़ा कदम उठा रहा है। पाँच हजार करोड़ का एक मेगा प्लान लॉन्च किया जा रहा है Rare Earth प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए। क्यों? क्योंकि अप्रैल 2025 से चीन ने Rare Earth का एक्सपोर्ट लगभग बंद कर दिया है और इसका असर पूरी दुनिया पर साफ दिख रहा है। दुनिया भर में magnet की भारी कमी हो गई है, जो इलेक्ट्रिक गाड़ियों, fighter jets, स्मार्टफोन और विंड टर्बाइनों में इस्तेमाल होते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे Rare Earth आखिर होते क्या है, चीन ने ऐसा क्यों किया और भारत अब क्या कर रहा है इस चुनौती से निपटने के लिए। Rare earth elements एक खास तरह के सत्रह खनिज होते हैं। नाम भले ही रेयर हो, लेकिन ये धरती में पर्याप्त मात्रा में मिलते हैं। असल मुश्किल होती है इन्हें खनन करना और रिफाइन करना। इनमें से कुछ सबसे जरूरी तत्व है नियोडिमियम, डिस्प्रोसियम और प्रेसोडिमियम। इनसे बनाए जाते हैं बेहद शक्तिशाली मैग्नेट्स। ये मैग्नेट्स electric vehicles के मोटर में, स्मार्टफोन्स में, मिसाइल्स और fighter jets में और पवन चक्कियों यानी विंड टर्बाइंस में भी। सीधा मतलब Rare Earth के बिना आज की दुनिया की टेक्नोलॉजी रुक जाएगी। अब बात करते हैं चीन की। चीन इस पूरे सेक्टर पर हावी है। वो दुनिया के 90 प्रतिशत rare earth मैग्नेट्स खुद बनाता है। अप्रैल 2025 में चीन ने Rare Earth प्रोडक्ट्स पर नया एक्सपोर्ट बैन लागू कर दिया और मई में इसका असर साफ दिखा। चीन की Rare Earth exports इकसठ प्रतिशत गिर गई। यह पांच सालों में सबसे कम है। चीन ने यह दिखा दिया कि जरूरत पड़ने पर वो Rare Earth को भी एक जियोपॉलिटिकल हथियार की तरह इस्तेमाल कर सकता है। इसका सीधा असर पूरी दुनिया की इंडस्ट्रीज पर पड़ा। अमेरिका, यूरोप, जापान, हर जगह ऑटो और इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनियों को supply में दिक्कत आने लगी। ईवी कंपनियों को पार्ट्स नहीं मिल रहे, डिफेंस कॉन्ट्रैक्टर्स डिले में चले गए। भारत भी इससे अछूता नहीं रहा। हमारे ईवी मेकर्स और टेक कंपनियों ने सरकार से मदद मांगी, क्योंकि भारत के पास भले ही खनिज हो, लेकिन रिफाइनिंग और magnet बनाने की कैपेसिटी नहीं है। यही वजह है कि सरकार अब एक्शन में है। भारत की सरकार अब एक 3500 करोड़ से 5000 करोड़ की योजना ला रही है, जिससे दो बड़े काम होंगे। Rare earth minerals का देश में उत्पादन बढ़ाना और भारत में ही magnet मैन्युफैक्चरिंग की शुरुआत करना। सरकार एक रिवर्स ऑक्शन मॉडल के जरिए प्राइवेट कंपनियों को इंसेंटिव्स देगी। कम से कम पांच बड़ी भारतीय कंपनियों ने इसमें इंटरेस्ट दिखाया है।
साथ ही सरकार माइंस एंड मिनरल्स एक्ट में बदलाव लाने की सोच रही है ताकि एक्सप्लोरेशन और माइनिंग आसान हो सके। और खबर है कि इसी साल के अंत तक India में छोटे स्तर पर rare earth मैग्नेट्स का कमर्शियल प्रोडक्शन शुरू हो सकता है। इसके साथ ही एक और बड़ा फैसला लिया गया है। इंडियन rare earths लिमिटेड यानी आईआरईएल को सरकार ने कहा है कि वो जापान को rare earth एक्सपोर्ट करना बंद करे। पिछले तेरह सालों से ये डील चल रही थी, लेकिन अब सरकार चाहती है कि ये संसाधन पहले देश के लिए इस्तेमाल हो। अब फोकस सिर्फ माइनिंग पर नहीं, बल्कि प्रोसेसिंग और वैल्यू एडिशन पर है। अब सवाल उठता है, क्या भारत में पोटेंशियल है? जवाब है हां। भारत के पास दुनिया का पांचवां सबसे बड़ा Rare Earth भंडार है, करीब 6.9 मिलियन मीट्रिक टन। लेकिन हम अभी भी ज्यादातर मैग्नेट्स चीन से इंपोर्ट करते हैं। 2024-25 में ही हमने तिरपन हजार मीट्रिक टन से ज्यादा rare earth मैग्नेट्स इंपोर्ट किए थे। अब सरकार चाहती है कि हम सिर्फ रॉ मटेरियल एक्सपोर्टर ना रहें, बल्कि एक कंप्लीट वैल्यू चेन इकोसिस्टम बनाएं, जहां माइनिंग, रिफाइनिंग और magnet मेकिंग सब कुछ देश में ही हो। लेकिन रास्ता आसान नहीं है। Rare Earth को रिफाइन करना बेहद टॉक्सिक और कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। इसमें एनवायरमेंटल रिस्क्स भी होते हैं। चीन ने इस पूरी इकोसिस्टम को खड़ा करने में दो दशक लगा दिए। भारत को अब तेजी से आगे बढ़ना होगा। इसके लिए जरूरी होगा बेहतर आर एन डी, टेक्नोलॉजी पार्टनरशिप्स और ग्रीन माइनिंग सॉल्यूशंस। एक और बड़ी बात समझिए, बीसवीं सदी में लड़ाइयां तेल के लिए होती थीं। इक्कीसवीं सदी में ये लड़ाई Rare Earths के लिए होगी। Rare Earths ही वो की है जिनसे क्लीन एनर्जी, ईवीज और डिफेंस टेक्नोलॉजी चलेगी। अमेरिका, यूरोप, जापान और ऑस्ट्रेलिया इस सेक्टर में पहले ही भारी निवेश कर चुके हैं और अब भारत ने भी साफ कर दिया है कि वो इस रेस में पीछे नहीं रहेगा। ये ₹5000 करोड़ की योजना सिर्फ एक शुरुआत है। तो अब सवाल यह है, क्या भारत चीन की मोनोपोली को तोड़ पाएगा? क्या हम अपनी Rare Earth स्ट्रैटेजी को सफल बना पाएंगे? रास्ता लंबा है, लेकिन दिशा बिल्कुल सही है। अगर सरकार, इंडस्ट्री और वैज्ञानिक संस्थान एक साथ आएं, तो आने वाले पांच से दस सालों में भारत Rare Earths का एक ग्लोबल पावर बन सकता है। आपका क्या मानना है? नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। और हां, एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को 10 में से कितने नंबर देंगे? नीचे कमेंट्स में बताइए। और अगर कोई इंप्रूवमेंट की सलाह हो तो वो भी खुलकर बताइए। आपका फीडबैक हमें और भी बेहतर कंटेंट बनाने में मदद करेगा। और हां, अगर आपको लगा कि कुछ छूट गया या और कुछ जोड़ना चाहिए था, तो बेझिझक बताइए। अगली बार हम सब मिलकर और भी बेहतर कंटेंट बनाएंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।